हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका Parveen Nagar recipe में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला स्वीट कॉर्न, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। हमने लिया है एक प्याज, इसको हमने बारीक कट कर लिया था। साथ में एक टमाटर है, इसको भी हमने बारीक कट कर लिया था, बीज इसके निकाल दिए थे हमने। हमने ली है शिमला मिर्च, ये आधी शिमला मिर्च है, और साथ में ली है दो हरी मिर्चें जिसको लंबा काट लिया है। हमारे पास है 180 ग्राम sweet corn, जिसको उबाल लिया था। पैन में डालेंगे तेल दो चम्मच, साथ में जीरा। जीरा जब अच्छे से तड़क जाए तो हम प्याज डाल देंगे और साथ में डाल देंगे शिमला मिर्च, हरी मिर्चों को भी डाल देंगे और हमारे जो टमाटर हैं उनको भी डाल देंगे और इन सभी को हम अच्छे से एक बार रोस्ट कर लेंगे। इसके अंदर थोड़ा कच्चापन कम रहेगा। हमारी सब्जियों को हमने अच्छे से चला लिया है। उसके साथ डालेंगे sweet corn. स्वीट कॉर्न को भी हम सब्जियों में मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो से मीडियम के बीच रखेंगे ताकि ये हीट के अंदर बहुत ज़्यादा ना पके। हम सब्जियों को थोड़ा कच्चा रखेंगे। हम डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स आधा चम्मच, आधा चम्मच डालेंगे हम काली मिर्च, उसी के साथ डाल देंगे हम चाट मसाला, ये आधा चम्मच से थोड़ा कम है। और हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे हम। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर धनिया मिला लेंगे। हमारे पास जो कच्चा धनिया है, कच्चे धनिया को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी मसाला स्वीट कॉर्न अच्छे से तैयार है। आप भी घर पे बनाएं और हमें कमेंट करें कि आपकी मसाला स्वीट कॉर्न कैसी बनी। ये जो sweet corn है बच्चे बूढ़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप खुश रहें।